नमस्कार साथियों, एक बार फिर मैं Deepankar Samaddar, चार्टर्ड अकाउंटेंट, आपका दोस्त और business growth associate. Finance business में भी काफी सारी धोखाधड़ी होने लगी है। निधि कंपनी के नाम से बहुत सारी धोखाधड़ी होती है कई बार, और MicroFinance COMPANY के नाम से धोखाधड़ी होती है। धोखाधड़ी कई बार जान के होती है और कई बार अनजाने में होती है। उसका कारण ये कि हमारे लोग जितने भी सब्सक्राइबर हैं और जितने भी जनता है वो बहुत ज्यादा जागरूक हो गई है, और जागरूक इस बात से भी कि हमको काम करना है। दूसरा जागृत ये हुई है कि निधि कंपनी अच्छा है, उसमें बहुत अच्छा प्रॉफिट है, 150% प्रॉफिट है, ये दीपंकर सर बोलते हैं। और इसके अलावा जो उनको अपनी जानकारी है, इसके अलावा MicroFinance COMPANY में कलेक्शन रेशियो बहुत अच्छा है, ये जानकर उनको मजा आ जाता है। लेकिन कई सारे लोगों के इस इमोशंस का फायदा उठाते हैं दूसरे कंपनीज जो कि इस टाइप का काम कर रहे हैं, लेकिन उसमें गलतियां क्या क्या है अगर आप समझ जाओगे तो फिर आप फ्रॉड से बच सकते हैं। क्यों? क्योंकि सबसे पहली बात ये कि निधि कंपनी के लिए हमारे पास कॉल आता है, सर मुझे ना निधि कंपनी खरीदनी है, मैं खरीद लूं क्या? निधि कंपनी कभी नहीं खरीदना, यह ऑटोमेटिकली आपके साथ धोखा हो जाएगा, क्योंकि जितनी भी पुरानी कंपनी ऑलरेडी है उसमें कुछ ना कुछ गलतियां हैं जिसके कारण 99.99% की गलतियां हैं जिसके कारण कि वो आपके पास आएगी, उसके बाद में आप प्रॉब्लम में फंस जाएंगे। क्योंकि जितनी पुरानी कंपनी है उससे लोग डायरेक्टर के रूप में निकलना चाह रहे हैं, दूसरे को डालना चाह रहे हैं ताकि वो नई कंपनी बनाए, क्योंकि पुरानी कंपनी में आज तक एक भी कंपनी का एनडीएच फोर अप्रूव हुआ ही नहीं है। नहीं हुआ, उसका कारण ये नहीं कि उसमें कुछ गलती की होगी, लेकिन अभी तक अप्रूव नहीं हुआ, इसलिए उनको अगर पता है पहले से कि कुछ गलतियां हैं तो फिर वो क्या करेंगे, खुद बाहर होंगे, दूसरे को डालेंगे और जाकर एक नई कंपनी बनाएंगे। तो वैसी कंपनी में नहीं जाना है, राइट, पहला चीज। दूसरा, अगर कोई बोले कि निधि कंपनी का फ्रेंचाइज सर हम लोग को तो डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट में बांट रहे हैं और फ्रेंचाइज बहुत सस्ते में मिल रहा है, खाली पचास हजार रुपए देना पड़ेगा और निधि कंपनी का फ्रेंचाइज बन जाएंगे, हम डिपॉजिट लेते रहेंगे, उसके बाद में हमको एक अच्छा कमीशन भी मिल जा रहा है, और बोलते हैं कि कम से कम पचास एजेंट रख सकते हैं। यहाँ पे तीन तीन फ्लॉ है। सबसे पहला क्या है कि आपको ब्रांचेस अलॉट नहीं कर सकते फ्रेंचाइजी के रूप में, वो उसका भी ब्रांचेस का रूल अलग से, मेरे निधि वाली videos देखिएगा, राइट। तो यहाँ पर गड़बड़ है, इस कंपनी को बिल्कुल लेने की जरूरत नहीं है। दूसरी चीज, आपसे पैसा लेकर वो आपको मेंबर बना के या फ्रेंचाइज बनाकर काम करना चाह रहे हैं, ऐसा पॉसिबल नहीं है, इसीलिए ये वाला पॉसिबल नहीं मतलब रूल नहीं है, तो फिर ऐसे वाले जगह पर मत जाइएगा। तीसरा चीज ये कि वो आपको कमीशन दे रहे हैं तो कमीशन अलाउड नहीं है, तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ भी गड़बड़ी है। और एक चौथा चीज भी है, वो क्या है कि आप एजेंट नहीं रख सकते। तो ये चारों चीजें मिलाकर बहुत बड़ी गड़बड़ी। एक और इंपॉर्टेंट बात बता दूं, बोलते हैं कि सर आप बोलते हो कि मैक्सिमम बीस परसेंट होना चाहिए, वो भी साढ़े सात परसेंट का स्प्रेड होना चाहिए, मतलब डिपॉजिट पे जब हम लोग साढ़े बारह परसेंट देंगे तभी जाकर हम लोग बीस परसेंट दे पाएंगे किसमें, लोन पे। लेकिन दूसरे लोग तो डिपॉजिट पे पच्चीस पच्चीस परसेंट देते हैं, कोई अठारह परसेंट देता है, कोई पंद्रह परसेंट देता है, और वो लोगों को कमीशन भी दे रहा है। कमीशन वाली बात तो मैंने पहले ही बता दी, अलाउड नहीं है। लेकिन जो साढ़े बारह परसेंट से ज्यादा दे रहा है ऑलरेडी डिसअलाउड है, और उसके बारे में अगर कोई भी नोटिस कहीं पर आ गया या फिर किसी ने कोई नोटिस भेजा कंपनी को या फिर जानकारी भेजा आरओसी को या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट को, रीजनल डायरेक्टर को, तो फिर वो कंपनी वैसी बंद होने वाली है। अगर आपको ऐसा दिख रहा है कोई, आप चाहो तो लेटर भेज दो, लेकिन मैं कभी भी दूसरी कंपनी क्या कर रही है उसके ऊपर नहीं हूं, आप क्या करने वाले उसके ऊपर बताना चाहता हूं। आप कभी ऐसी कंपनी से मत जुड़िएगा। निधि कंपनी में अगर गोल्ड लोन, मॉर्गेज लोन के अलावा अगर वो अनसिक्योर्ड बोलते हैं, सर मैं थोड़ा थोड़ा लोन देते हैं वहां पे पांच पांच दस दस हजार और पच्चीस हजार तक देने का हमको अथॉरिटी दे दिया, अरे बाबा ये तो अलाउड ही नहीं है ना, तो अथॉरिटी का तो कोई बात ही नहीं उठता, सवाल ही नहीं उठता, राइट। एक और चीज बता दूं, जब भी आप किसी निधि कंपनी से जुड़ना चाहोगे एज ए कस्टमर या किसी भी तरीके से डायरेक्टर बनना चाहोगे, कनेक्ट होना चाहोगे, सबसे पहले जाकर देखिएगा वो कंपनी कब की है। वो कंपनी नए निधि रूल्स 2022 के अगर पहले की है तो उसमें 10 लाख रुपए का पेड अप कैपिटल कम से कम ऑलरेडी दिखना चाहिए। उसके बाद उसका पेपर सर्च करवाइएगा। पेपर सर्च कराने के बाद आपको दिखेगा कि उसने कंप्लायंसेस पूरे किए कि नहीं किए। अगर आपको लगता है कि कंप्लायंसेस चेक करना आपको नहीं आता तो आप हमारे ऑफिस में संपर्क कर सकते हैं। कंप्लायंस चेक करके हम लोग किसी भी कंपनी का आप लोगों को प्रोवाइड कर सकते हैं, राइट। इस तरीके से आप निधि कंपनी में धोखा नहीं खाएंगे। MICROFINANCE COMPANY में बहुत बड़ा प्रॉब्लम क्या होने लगा है कि उस पर डिपॉजिट लोग लेने लग गए, उस पर भी फ्रेंचाइज देने लग गए। फ्रेंचाइज दे रहे हैं उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि वो ऑल ओवर इंडिया में काम कर सकता है। अगर टर्म्स एंड कंडीशन सेट है, रूल्स रेगुलेशन से काम कर रहे हैं, तो फिर क्या कर सकते हैं आप, फ्रेंचाइज मतलब ब्रांचेस ओपन कर सकते हो। फ्रेंचाइज नहीं, ब्रांचेस की बात कर रहा हूं। अब ब्रांचेस तो ओपन हो गया, लेकिन वहां पर उसने कहा कि भाई आप डिपॉजिट आपको लेना है, लेकर कंपनी के अकाउंट में डालना है, उसके बाद आपको कमीशन मिलेगा और उसमें से कुछ पैसे का आप लोन दे पाओगे। यहाँ पर क्या होता है, मनी रोटेशन वाला काम वो शुरू कर देते हैं। लोन एक्चुअल में वो बांटते नहीं है। डिपॉजिट कलेक्ट कराने के लिए माइक्रो फाइनेंस का इसलिए यूज करते हैं क्योंकि वहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट का लाइसेंस है जो कि भारी दिखता है। आरबीआई का लाइसेंस जुगाड़ करने का सामने वाले लोगों के पास उतना पैसा होता नहीं है, इसी कारण सेंट्रल गवर्नमेंट का लाइसेंस को यूज करते हैं। देखो हमको सेंट्रल गवर्नमेंट का लाइसेंस मिला है, और वो कहीं पे मेमोरेंडम में भी कुछ करेक्शन करवा लेते हैं जिसमें डिपॉजिट वर्ड लिख देते हैं, जिससे कि वो सामने वाले को दिखा बोले हाँ हाँ लिखा तो हुआ है। यहाँ पर भी मैं बता दूं, अगर आपको MICROFINANCE COMPANY का भी चेक करना है तो फिर हमारे ऑफिस में कनेक्ट कर सकते हैं। हम लोग माइक्रो फाइनेंस कंपनीज के भी टाइटल चेक करके दे सकते हैं, उसके ऑब्जेक्ट चेक करके दे सकते हैं, वो वाला काम वो कर सकते हैं कि नहीं ये भी हम लोग चेक करके दे सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको लगता है कि धंधा शुरू करना है निधि कंपनी और माइक्रो फाइनेंस का आपको सीखना है तो ऑनलाइन ट्रेनिंग हमारी अवेलेबल है, ऑफलाइन भी हम लोग प्रोवाइड करते हैं। और अभी मुंबई में हमारा प्रोग्राम होने वाला है चौदह अगस्त को, तो अगर लास्ट कुछ सीटों में आपको कुछ सीट की जरूरत है तो फिर तुरंत कनेक्ट कर सकते हैं हमारे ऑफिस से। तो दोस्तों आपको फ्रॉड से बचने के लिए काफी सारा पॉइंट्स हमने दिया, पूरे पॉइंट्स को नोट डाउन करिएगा और कभी भी किसी परेशानी में मत फंसिएगा, क्योंकि आप जानते हैं मेरा मिशन है हमेशा आप लोगों की मदद करना और समय पर सारी जानकारी देना। वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। आपका दिन जबरदस्त हो।